हेलो दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है मेरे YouTube channel study king पे। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एडिटोरियल vocabulary, साथ में देखेंगे graphical रिप्रेजेंटेशन, और इस सीरीज़ का ये इकतीसवां दिन है। अगर आपको इस तरीके का एडिटोरियल प्लस vocabulary पार्ट चाहिए तो आपको क्या करना है, इस नंबर पर अपना नाम और आप जिस स्टेट से बिलोंग करते हैं वो लिखकर मुझे व्हाट्सअप कर दें। अगर आप फेसबुक, इंस्टा, किसी भी अदर माध्यम से मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप देखें, आपको सारे के सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स प्रोवाइड किए गए हैं। तो देखिए, सबसे पहला वर्ड क्या था हमारे पास जो आज के एडिटोरियल में इम्पोर्टेंट था और मैं आप लोगों के सामने लेके आया हूँ, ये है कॉल आउट। ये एक phrasal verb है और एग्जाम्स में phrasal verb बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो जो भी phrasal verb या इंपॉर्टेंट idioms भी अगर किसी एडिटोरियल के अंदर आएंगे तो मैं उसको कवर करूंगा। इसका मतलब होता है चिल्लाना। हालांकि इसके बहुत सारे मतलब हो सकते हैं, लेकिन एडिटोरियल के हिसाब से इसका मतलब था चिल्लाना। सेम मीनिंग के वर्ड्स देखिए, cry out, exclaim, outcry. Opposite meaning के वर्ड्स देखिए, बी क्वाइट, विम्पा। ये है graphical रिप्रेजेंटेशन कॉल आउट की, ठीक है। तो जैसा कि मैंने कहा, इसका मतलब कहीं ना कहीं चिल्लाना ही होता है। तो देखिए, जितने भी वर्ड्स यहाँ पर कवर हैं वो सारे के सारे कहीं ना कहीं, अ, चिल्लाने पे, ठीक है, तेज़ बोलने पर, वहीं पर लेके जा रहे हैं आपको। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इन वर्ड्स को नोट डाउन कर सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड देखिए क्या है, ब्रीच। नाउन के तौर पर इसका इस्तेमाल किया गया था और इसका मतलब था उल्लंघन। सेम मीनिंग के वर्ड देखिए, अब्यूज, वायलेशन। अपोजिट मीनिंग के वर्ड देखिए, ओबीडियंस, ऑब्जर्वेंस। ये है graphical रिप्रेजेंटेशन ब्रीच की, ठीक है। तो बहुत सारे मतलब हो सकते हैं इसके, जैसे एक मतलब हो सकता है ब्रेक, एक हो सकता है ब्रेक थ्रू, एक हो सकता है नॉन ऑब्जर्वेंस, एक हो सकता है डिसएग्रीमेंट, एक हो सकता है ओपनिंग। और फिर इनके कौन-कौन से सेम मीनिंग के वर्ड्स हो सकते हैं वो सारे के सारे मैंने यहाँ पर कवर किए हैं। तो आप इसका स्क्रीनशॉट लें और इन सभी को नोट डाउन करने की कोशिश करें। तो देखिए, एक वर्ड से कितने सारे वर्ड यहाँ पे कवर हो जाएंगे। नेक्स्ट देखिए, अप्रेजल। नाउन के तौर पर इसका इस्तेमाल किया गया और इसका मतलब मूल्यांकन करना, ठीक है। तो सेम मीनिंग के वर्ड्स देखिए, assessment, opinion, estimate, judgement, evaluation.
अप्रेजल की जो graphical रिप्रेजेंटेशन है वो आपके सामने है। अगर इसका मतलब असेसमेंट होता है तो क्या-क्या मीनिंग के वर्ड्स ले सकते हैं जो इसके सेम मीनिंग के वर्ड्स के तौर पर लिए जा सकते हैं। अगर वैल्यूएशन है तो कौन-कौन से ऐसे वर्ड्स हैं जो इसके सेम मीनिंग के वर्ड्स के तौर पर लिए जा सकते हैं, वो यहाँ पर दिखाएं, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड देखिए, अनरिलेंटिंग। एडजेक्टिव के तौर पर इसका इस्तेमाल किया गया और इसका मतलब बेरहम, जिसमें बिल्कुल दया ना हो। सेम मीनिंग के वर्ड देखिए, मर्सीलेस, रूथलेस। अपोजिट मीनिंग के वर्ड देखिए, काइंड, मर्सीफुल, ठीक है। अब बात करते हैं graphical रिप्रेजेंटेशन की। तो जैसा कि मैंने कहा मर्सीलेस, ठीक है, तो ये सारे के सारे जो वर्ड्स हैं यहाँ पे, ये सारे के सारे सेम मीनिंग के वर्ड्स हैं मर्सीलेस के। और अगर इसका मतलब स्टेडी निकलता है तो फिर ये जो वर्ड्स हैं आपके, इनको सेम मीनिंग के वर्ड्स के तौर पर लिया जा सकता है स्टेडी के। नेक्स्ट देखिए, सेट ऑफ, ये phrasal verbs है, इसका मतलब है उत्तेजित करना। सेम मीनिंग के वर्ड्स देखिए, instigate, incite, stir up. Opposite meaning के वर्ड्स देख लेते हैं, डिस्करेज, सप्रेस। अब देखिए जो सेट ऑफ है उसके बहुत सारे मतलब निकल सकते हैं। अगर आप कहीं पर भी सर्च करेंगे ना, बहुत ज़्यादा मीनिंग निकल आएगी। तो जितनी भी मीनिंग्स हो सकती है वो कवर अप करने की मैंने कोशिश की है यहाँ पे, ठीक है। आप इसको अच्छे से कवर करें। इसका मतलब लीव हो सकता है, ठीक है, और यहाँ पर जितना भी दिखा रखा है वो सारे के सारे इसकी मीनिंग्स के तौर पे लिया जा सकता है। नेक्स्ट देखिए, क्लैमर, नाउन के तौर पर इसका इस्तेमाल किया गया और इसका मतलब है शोर। नॉर्मली इसका इस्तेमाल होता है जब आप किसी चीज़ की डिमांड करते हैं और बहुत ज़्यादा उसके लिए हो हल्ला करते हैं, ठीक है। नॉइस, शाउटिंग, ये सेम मीनिंग के वर्ड्स लिए जा सकते हैं। अपोजिट मीनिंग के वर्ड्स के तौर पर काम, पीस, साइलेंस, इनको ले सकते हैं। ये है graphical रिप्रेजेंटेशन इसकी, ठीक है। तो अगर इसका मतलब यल है तो ये जो वर्ड्स हो जाएंगे ये सेम मीनिंग के वर्ड्स हो जाएंगे। नॉइस है तो फिर ये जो वर्ड्स हैं आपके ये सेम मीनिंग के वर्ड्स के तौर पर लिए जा सकते हैं, ठीक है। कोमोशन, अगर आप रेगुलर मेरी वीडियो देख रहे हैं, फॉलो कर रहे हैं, तो ये वर्ड बहुत बार आ चुका है, ये वर्ड बहुत बार आ चुका है, ठीक है। तो वर्ड्स जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे, बार बार आते जाएंगे, वैसे वैसे माइंड में और बेहतर तरीके से फिट होते जाएंगे।
नेक्स्ट देखिए, पेंशिया, नाउन के तौर पर इसका इस्तेमाल हुआ और इसका मतलब सर्वरोगहारी, कई बार इसको रामबाण भी बोल देते हैं, हर बीमारी का इलाज करने वाला। सेम मीनिंग के वर्ड्स देखिए, cure all, elixir, nostrum. Opposite meaning के वर्ड्स देखिए, डिसीज, इंजरी, पेन। तो ये इंपॉर्टेंट है आपके, ठीक है, ये बहुत बार एग्जाम्स वगैरह में बहुत बार पूछा गया वर्ड है, ठीक है। ये है graphical रिप्रेजेंटेशन इसकी, तो इसको अच्छे से नोट कर लें आप लोग। आगे बढ़ते हैं। क्वेकरी, नाउन के तौर पर इसका इस्तेमाल हुआ और इसका मतलब मिथ्या चिकित्सालय, ठीक है, यानी कि जहाँ पर सही तरीके से इलाज ना हो, कहीं ना कहीं पे एक हिसाब से कह सकते हैं धोखा देना, चीट करना। और क्योंकि आज का जो एडिटोरियल था वो जो रामदेव की पतंजलि ने जो एक मेडिसिन किट लेके आए थे वो, और उसमें दावा किया गया था कि ये कोरोना के लिए फ़ायदेमंद होगी, फ़ायदेमंद क्या उन्होंने कहा था कि ठीक हो जाएगा इससे, तो बाद में पाया गया कि उसको परमिशन इसलिए नहीं दी गई थी कि वो कोरोना के इलाज के लिए, वो थी इम्यूनिटी बूस्टर। तो वो कहीं ना कहीं उसको एडिटर ने ये दिखाया है कि वो कहीं ना कहीं क्या थी, धोखाधड़ी था एक हिसाब से। तो उसी इसलिए वर्ड्स जो हैं इस तरह के आपको मिल रहे हैं इस इस वीडियो के अंदर। तो आप एडिटोरियल पढ़ें और फिर इस vocabulary को देखें या vocabulary को देखकर एडिटोरियल पढ़ें तो आप अच्छे से रिलेट कर पाएंगे। अब देखिए कौन-कौन से वर्ड लिए जा सकते हैं सेम मीनिंग के वर्ड्स के तौर पर। चार्लेटनिज्म, डिसेप्शन, अपोजिट मीनिंग के वर्ड देखिए, ऑनेस्टी, रियलिटी, ठीक है। तो देखिए एक मीनिंग क्या हो सकती है, यहाँ पे देखिए आप एग्जैक्टली पढ़ आ, समझ पाएंगे इसको। Medical practice and advice based on observation and experience in ignorance of scientific findings. देखिए इग्नोरेंस ऑफ साइंटिफिक फाइंडिंग्स, तो मेडिकल प्रैक्टिस, ठीक है, जो बेस्ड है ऑब्जर्वेशन और एक्सपीरियंस पे, जिसके अंदर साइंटिफिक फाइंडिंग्स को पूरी तरीके से नकार दिया गया या नज़रअंदाज कर दिया गया। कुछ कुछ ऐसा ही मामला देखने को मिला था अभी जो केस हुआ पतंजलि वाला, ठीक है। एक मीनिंग हो सकती है the dishonesty of charlatan, तो उस केस में भी देखिए बेईमानी वाली बातें आ रही हैं। तो ये सारे के सारे वर्ड्स लिए जा सकते हैं। जैसे इसको याद करने का तरीका ये हो सकता है, तो अगर आप ध्यान से देखें इसको चार और लात, ठीक है, तो अगर कोई बेईमान आदमी है तो हम उसको क्या मारेंगे, चार लात मारेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से इसको याद किया जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड देखिए, पोटेंसी, नाउन। नाउन के तौर पर इसका इस्तेमाल हो और इसका मतलब शक्ति। सेम मीनिंग के वर्ड देखिए, power, force, strength. Opposite meaning के वर्ड देखिए, इम्पोर्टेंस, इनएबिलिटी।
अभी आपके सामने है पोटेंसी का graphical रिप्रेजेंटेशन और उसके को क्या-क्या मीनिंग हो सकती है वो सामने है आपके, जैसे इन्फ्लुएंस, ठीक है, विगर, पावर, परसुएसिवनेस, ठीक है। तो ये सारे के सारे, और उसके बाद वो क्या-क्या मीनिंग रख सकते हैं आगे, उसके क्या-क्या सेम मीनिंग के वर्ड्स हो सकते हैं, वो सारे के सारे यहाँ पर आपके सामने मैंने रखे हैं। नेक्स्ट देखिए, प्लेसिबो, नाउन के तौर पर इसका इस्तेमाल हुआ और इसका मतलब प्रायोगिक औषध। रिलेटेड वर्ड्स ही देखने पड़ेंगे इसके, क्योंकि इसके सेम और अपोजिट मीनिंग के वर्ड्स नहीं निकाले जा सकते। तो medication, test substance, fake pill, तो आप समझ पा रहे हैं कि किस हिसाब से यहाँ पर इन वर्ड्स का इस्तेमाल हुआ है, तो आप समझे कि किस Editorial से ये लिया गया है, तो उससे समझना आसान हो जाएगा। तो जैसे मान लीजिए एक मीनिंग क्या हो सकती है, इनर्ट मेडिकेशन, तो कहीं ना कहीं ये भी क्या होगा कि देखिए अगर आप रिलेटेड वर्ड देखिए, जो डॉटेड लाइन है रिलेटेड वर्ड दिखा रहा है, जैसे एक्टिव प्लेसिबो, ठीक है, मेडिकमेंट, मेडिकेशन, ठीक है, मेडिसिनल ड्रग, मेडिसिन, तो ये सारा का सारा मेडिसिन से रिलेटेड है। एक हो सकता है ये रोमन कैथोलिक चर्च से रिलेटेड, अगर हम इसकी मीनिंग निकालें तो vespers of office for the dead, तो ये मीनिंग जा सकती है, ठीक है। तो चर्च से भी रिलेट हो सकता है, मेडिसिन से भी रिलेट हो सकता है ये वर्ड। नेक्स्ट वर्ड देखिए, सबवर्जन, नाउन के तौर पर इसका इस्तेमाल हो रहा है, इसका मतलब है नाश। सेम मीनिंग के वर्ड देखिए, rebellion, mutiny, rebel rousing, insurgence, और ये है graphical रिप्रेजेंटेशन इसका, ठीक है। तो इसको आप नोट डाउन कर सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड देखिए, एप्रोब्रियम, और नाउन के तौर पर इसका इस्तेमाल हुआ और इसका मतलब है कलंक। सेम मीनिंग के वर्ड देखिए, डिसग्रेस, स्कैंडल, अपोजिट मीनिंग के वर्ड्स देखिए, स्टीम, ओनर, प्राइड। ये है आपका graphical रिप्रेजेंटेशन इसका। अगर इसका मतलब सेंसर निकलता है तो ये सारे के सारे जो वर्ड्स हैं यहाँ पे, ये सारे के सारे सेम मीनिंग के वर्ड्स के तौर पर ले सकते हैं। और अगर इसका मतलब निकलता है डिस्ग्रेस, तो ये जितने भी वर्ड्स यहाँ पर गिवन है ये सारे के सारे अपोजिट सॉरी सेम मीनिंग के वर्ड्स के तौर पर लिए जा सकते हैं, ठीक है। आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों। जो स्टूडेंट्स मेरी वीडियो को जगह-जगह पे शेयर कर रहे हैं, मैं उनका दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। Thank you so much.